नमस्कार स्वाकत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप सिंदी में दोस्तो आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं बताने वाली हूँ अंजीर के फायदे आए जानते हैं इसके बारे में अंजीर एक ऐसा फल है जो खाने में बहुती स्वादिस्ट है अंजीर खाने में जितना स्वादिस्ट है उससे ज़्यादा इसमें गुण है यदि आप रोज अंजीर खाते हैं तो आपको अनेको हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे आज मैं आपको अंजीर के फायदों के बारे में बताऊंगी काफी बैक्तियों ने अंजीर के गुण से लाब लिया है आप भी अंजीर से लाब उठा सके ये ही हमारा परियास है हमें उमीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी अंजीर के फायदे पाचन शक्ति मजबूत करे और कपच को दूर करे अंजीर में फाइबर अधीक मात्रा में पाया जाता है फाइबर अधीक होने से ये कपच को जड़ से खत्म करता है यदि आप अंजीर को रोज सेवन करेंगे तो आपको पेट से समदित रोग दुखी नहीं करेंगे और पेट साप रहेगा कपच और गैस जैसे रोग आपसे कोसद दूर रहेंगे यदि आपका पेट सही है, खाना सही पच्चता है, तो आपको कभी कोई रोग नहीं हो सकता अंजीर मोटापा तेजी से कम करता है, अंजीर में फाइवर तो अधिक होता ही है, साथ में इसमें फैट भी काफी कम होता है इसलिए ये आपका वचन जल्दी कम करेगा और आपको ताकत भी देगा कमजोरी दूर रहेगी उच्छ रक्त चाप को जड़ से खत्म करे यदि आप नियमीत अंजीर का सेवन कर रहे हैं तो आप उच्छ रक्त चाप जैसे रोग को हमेशा के लिए दूर रख सकते हैं और यदि आपको उच्छ रक्त चाप नहीं है तो भी आप इसका सेवन कीजिए आपको काफी लाब होगा भविश में कभी रक्त चाप की समस्या नहीं होगी अंजीर दिल को तंदरुस्त रखे इसमें उच्छ मात्रा में ऐसे गुड़ होते हैं जो आपकी रक्त कोशिकाओं को स्वस्त बनाए रखते हैं और दिल से सम्मंदित रोगों को नहीं पनपने देते इसलिए दिल के रोग आप से दूर रहते हैं हड्यों की मजबूती के लिए फाइदे मन यदि आप रोज ये खाते हैं तो आपकी हड्यां मजबूत रहेंगी एक अंजीर में 3% कैल्सियम होता है और ये कैल्सियम आपकी हड्यों को अधिक सक्ति परदान करेगा इसलिए रोज इसे खाईए गर्भावस्ता के दौरान कपज को दूर करे जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इसमें फाइबर जादा होने के कारण पेट के रोगों को दूर रखता है यदि गर्भवती महिलाओं को इसका सेवन कराया जाए तो गर्भावस्ता के दौरान होने वाली कपज को जड से खत्म किया जा सकता है और शिशू का स्वास्त भी अच्छा होगा अंजीर का तासिर गर्म और ठंडी यदि आप इसको सुखा खाएंगे तो इसकी तासिर गर्म होगी यदि इसको राद भर भी गोगे और उसके बाद खाएंगे तो इसकी तासिर ठंडी हो जाएगी खाव होने पर अंजीर का परियोग यदि आपको घाव हो गया है तो आप ये परियोग कीजिए आपको अच्छा फायदा होगा दूद में सूखे अंजीर को पीस कर पेस्ट बना ले और घाव पर लगा ले इसके घरेलू उपचार से जल्दी ही घाव भर जाएगा सूजन में भी परियोग किया जा सकता है यदि गले में सूजन हो गई है तो इसका काड़ा बनाईए और इसे पीजिए जल्दी ही सूजन ठीक होगी यदि जीप पर सूजन है तो इसको अच्छे से पीस कर लगाने से लाब होगा शक्ति वर्धक है और कमजोरी भी दूर भगाता है यदि आपको कमजोरी रहती है और शरीर में ताकत कम है तो रोज इसे खाएं और उपर से दूद पिए आपको काफी फाइदा होगा कमजोरी जल्दी ही खत्म होगी और आपको ताकत मिलेगी सुगर यानि की मधुमे में भी बहुती फाइदे मन्द है यदि आपको सुगर है तो आप इसको खाइए आपको विशेश लाब मिलेगा इसके परियोग से आपको मधुमे को दूर करने में आसानी होगी अस्तमा में फाइदे दमे के रोगी के लिए ये अंजीर काफी फाइदे मन्द है रोज इसे खाइए और दमा जैसे रोगों को भी दूर रखिए उमेद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करे, शेयर करे और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले सभी वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके